हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी है कंप्यूटर या लैपटॉप और आप उसमें चेक करना चाहते हैं उसका operating system की कौन सा operating system है, उसमें विंडो 10 का कौन सा operating system है या विंडो 7 का कौन सा operating system है, तो कैसे चेक करें, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सिंपल तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है विंडो प्लस आर, यानी कि विंडो बटन दबाए रखें और आप प्रेस करें आर, ये वाला पेज आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे आपको ये वाला पेज अगर नहीं मिलता है तो आप अपने विंडो बटन को प्रेस करें, यानी विंडो ओपन करें। यहाँ पर आपको टाइप करना है R U N, run option आ जाएगा, इस पर क्लिक करें और वही पेज आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो डब्बा दिखाई दे रहा है आपको इसे खाली करना है, यानी इसमें सब कुछ कट कर देना है और आपको यहाँ पे टाइप करना है D X D I A G और ओके कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है। यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे ओके या कैंसिल करने को कहे तो कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको कई सारी डिटेल मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर सिस्टम, सिस्टम पे क्लिक करिए पहले एक बार। अब यहाँ पे आपको मिल जाएगा operating system. आप देख सकते हैं यहाँ पे तीसरी लाइन में दिखा रहा है हमारा, शायद आपका अलग हो। तो यहाँ पे दिखा रहा है operating system window 10 education 32 bit 10.0 build 18363। और भी डिटेल यहाँ पे दी गई है, जैसे कि यहाँ पे कितनी रैम है, यहाँ पे पेज फाइल दिखा रहा है, बायोस दिखा रहा है। तो ऐसे आप चेक कर सकते हैं, पर मेन हमारा मकसद यहाँ पे तीसरी लाइन पे है। तो ऐसे आप इसको चेक करें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।